यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है, दो सोवाँ दिन केवल अनुग्रह, ऐसा कहा जाता है कि प्रत्वी पर सबसे बड़ी परेशानी बहुत कम लोकतंत्र नहीं या बहुत ज्यादा गरीबी नहीं या बहुत कम AIDS प्रतिरक्षक दवाया नहीं बलकि यह तथ्य है कि विश्व की दो Bible में भरा हुआ है, नियाय को समझे बिना हम अनुग्रह को पूरी तरह से नहीं समझ सकते हैं, अनुग्रह की एक परिभाशा है प्रेम जिसके हम योगी नहीं थे, अनुग्रह को समझने के लिए एक स्मृती सहायक का इस्तिमाल किया गया है, मसी के बलिदान से मिला परमेश हम आज देखते हैं कि कैसे मश्री इश्यू आपके लिए और मेरी लिए अनुग्रह को उपलब्द करते हैं। दोनों से यहवा घ्रणा करते हैं, दोनों ही भयानक अन्याय हैं, इससे परमेश्वर घ्रणा करते हैं और यह समाज पर एक बुरा प्रभाव डालता है। रिश्वत के द्वारा बहुत बड़ी परिशानी खड़ी होती है। दुष्ट जन न्याय बिगाडने के लिए अपनी गाट से गूस निकालता है। एक विकसित हो रहे देश में एक वकील ने मुझे बताया कि यदि आप चाहते हैं कि मामला न्यायले में तीजी से पहुँचे ना कि सामान्य रूप से लगभग दस साल की देरी के बाद तो आपको पहियों में तेल डालना पड़ेगा। रिश्वत के लिए अभीवक्ती। न्याय के लिए संघर्ष एक गंभीर उत्तरदायतु है। इसमें कठिन परिश्रम की जरूरत है। यह आसानी से ठका सकती है। नितिवचन की पुस्तक संतुलित बुद्धी से भरी हुई है। यह हमें परिवार और मित्रों की अवश्रक्ता की याद दिलाती है। मित्र सब समस्याओं में प्रेम रखता है और विपत्ती के दिन भाई बन जाता है। परिवार और मित्रों के साथ साथ मनोरंजन महतुपून है। मन का आनंद अच्छी औशदी है परंतु मन के तूटन से हड़ियां सूख जाती है अपने आपको बहुत गंभीरता से मत लीजिए हमें अपने आप पर हसने की आवशकता है हसी एक आंतरिक अभियास है यहां आपकी आत्मा का व्यायाम है और यह इसे स्वस्त रखता है परमेश्वर हमें दिखाईए कि एक व्यक्ती और एक चर्च के रूप में आप क्या चाहते हैं कि हम करें सभी तक न्याय को उपलब्ध कराने के लिए हमारी सहायता करिये अपने जीवन में संतुलन को बनाए रखने में अपने उत्तरदायत्यों को गंभीरता पूर्वक लेने में और फिर भी परिवार, मित्र और मनोरंजन के लिए सम आप अपने विशय में क्या विश्वास करते हैं? आप क्या सोचते हैं कि परमेश्वर आपको किस तरह से देखते हैं? आप क्या कलपना करते हैं कि वह आपके विशय में कैसा मैसूस करते हैं? अनुग्रह का अर्थ है परमेश्वर हमें सत्यनिष्ठ के रूप में देखते ह सही व्यक्ति, सत्यनिष्ठा एक मुफ्त उपहार है जो परमेश्वर के अनुग्रह से मिलता है। उग्रशमा जिसे हम अनुग्रह कहते हैं, इसके साथ स्परधा में हमें पाप खड़े नहीं कर सकते हैं। जब पाप और अनुग्रह की लड़ाई होती हैं, तब अनुग्रह जीत जाता है। पालूस अनुग्रह की अद्भुतता के विशय में और अधिक बताते हैं। वह दो स्तरों को बताते हैं आदम का स्तर और मसी का स्तर। स्वाभाविक रूप से वह कहते हैं कि हम सभी आदम के स्तर के भाग हैं। पाप, मृत्यू और परमेश्वर से अलगाओ आदम के कारण विश्व में आया। फिर भी पालूस एक नए स्तर का भी वरणन करते हैं जिसे ईश्व ने अपनी मृत्यू और पुनुरुथान के द्वारा लाया। अदभुद बात यहा है कि आप आदम के स्तर से निकल कर ईश्व के स्तर में ला दिये गए हैं। परमेश्वर की अच्छी पुस्तकों में नाम कमाने के द्वारा नहीं बलकि ईश्व के द्वारा उपलब्द कराए गए परमेश्वर के अनुग्रह की उपहार को स्वीकार करने के द्वारा। आदम के द्वारा आई मृत्यु की तुलना, पॉलूस इशुमसी के द्वारा आई जीवन के साथ करते हैं, लेकिन उनकी मुख्य बात यहा है कि उपहार अपराद की तरह नहीं है. आखिरकार उनकी केवल तुलना की जा सकती है क्योंकि जीवन का उपहार अपराद से कहीं आदम के पाप के कारण बहुत से मर गए लेकिन इश्यू की आग्याकारिता ने बहुतों को उस अनुगरह में पहुचाया जिसमें आप खड़े होकर सत्यनिष्ठा के मुफ्त उपहार को ग्रहन करते हैं और मुफ्त उपहार पाप की तरह नहीं है जैसा एक मनिश्य के पाप क करने का फल हुआ वैसा ही दान की दशा नहीं क्योंकि एक ही के कारण दंड की आग्याका फैसला हुआ परंतु बहुत से अपराधों के कारण ऐसा वरदान उत्पन हुआ कि लोग सत्यनिष्ठ ठहरें आदम के पाप के कारण मृत्यू ने राजि किया किन्तु एक मनुष्य अर्थात ईश्यू मसी ने सत्यनिष्ठा को एक उपहार में लाने के लिए प्रक्रिया को बदल दिया और हमें परमेश्वर के अनुगरह में खड़े होने के लिए सक्षम किया. मृत्यू के राज्य करने के बजाए हम जीवन में राज्य करते हैं. आदम के पाप का अर्थ है कि हम सभी अपराधी ठहराए गए. क्रूस पर ईश्यू की सत्यनिष्ठा का कारिय परमेश्वर के लिए यह संभव बनाता है कि आपको भी सत्यनिष्ट गिने और आपको जीवन दे. इश्यू की सत्यनिष्टा से आप सत्यनिष्ट हुए. हमें परिशानी में से निकालने से कहीं बढ़कर उन्होंने हमें जीवन में ला दिया एक व्यक्ती ने परमेश्वर को ना कहा और बहुत से लोगों को गलट ठहराया एक व्यक्ती ने परमेश्वर को हां कहा और बहुतों को सही ठहराया इशु ने क्रूस पर अपनी मृत्यू के द्वारा परमेश्वर के अनुग्रह और उनके उपहार को संभव बनाया हमारे पाप का परिणाम है नियाय और दंड यदि हम केवल नियाय पर निर्भर रहें और केवल नियाय पर तो हमें यही मिलेगा लेकिन क्योंकि इशु आपके स्थान में मर गए इसलिए आप सत्यनिष्ठा के उपहार को ग्रहन कर सकते हैं परमेश्वर खरे हो सकते हैं और फिर भी आपको रिहा कर सकते हैं खरा अनुग्रह है. ईशु ने परमेश्वर के अनुग्रह के बौतायत प्रधान और सत्यनिष्ठा के उपहार को संभव बनाया. आप उस सत्यनिष्ठा को ग्रहन करते हैं, जो जीवन लाता है. आप सत्यनिष्ठ बना दिये जाते हैं. हमारे प्रभु ईशु मसीग के द्वा आप अनन्त जीवन ग्रहन करते हैं। आपका बहुत धनिवाद, आपका धनिवाद क्योंकि यदिपी मैं न्याय और दंड के लायक था, आपने मेरे लिए यह संभव किया कि मैं निर्दोष्ठ हैरूं और अनुग्रह के द्वारा एक उपहार के रूप में परमेश्वर से सत्यनिष्ठा को ग्रहन करूं। पुराना नियम आमोस आठ का एक से नौ के पंदरा तक न्याय और अनुग्रह के परमेश्वर। आमोस फिर से अन्याय के विरुध बताते हैं। लोगों की स्थिती उस तरह से नहीं थी जो आज हम अपने समाज में देखते हैं। लोग आत्मिक भूक से मर रहे थे। परमेश्वर के वचनों को सुनने का एक अकाल पड़ा है। लोग खोज रहे हैं। वे ड्रग्स, शराब, यौन संबंद या ताकत का इस्तेमाल करते हैं। यह सब उस गहरी भूक को तरप्त करने का प्रयास है। लेकिन उन्हें आत्मिक भोजन नहीं मिलता है। वाचा के नियम का लक्ष था कि गरीबों को सुरक्षा प्रदान करें। किन्तु जैसा कि आज अक्सर होता है, गरीबों को न्याए नहीं मिलता है। उन्हें कुछला जा रहा है, उन्हें धोका दिया जा रहा है। परमेश्वर बैमानी से नफरत करते हैं क्योंकि वह हम से प्रेम करते हैं और वह गरीबों से प्रेम करते हैं। अन्याए और बैमानी इसराइल का मुख्य पाप था। इन सभी के परिणाम स्वरूप आमोस कहते हैं, न्याए का दिन आ रहा है। इसराइल को देश से निकाल दिया गया। फिर भी आमोस की पुस्तक इस बात से समाप होती है। मैं दाउद के घराने को जियोंकात्यों कर दूँगा जो तूट चुका है। सब कुछ एक ही समय में हो जाएगा और जहां कहीं आप देखोगे आशीशें होंगी। पर्वतों और पहाडों से उमरते हुए दाखरस की तरह आशीशें। मैं अपने लोगों के लिए सब कुछ फिर से सही कर दूँगा। वे अपने बरबाद शहरों को फिर से बसाएंगे। वे दाख की बारी लगाएंगे और अच्छा दाखरस पीएंगे। वे बागीचे लगाएंगे और ताजी सबजियां खाएंगे। और मैं उन्हें बसाओंगा। उनकी के पाप और अन्याय परमेश्वर की आशीश की यूजनाओं को दूर नहीं कर सकते हैं। यह उतना ही गतीशील है जितना की हमने हमारे नए नियम के लेखांश में देखा। परमेश्वर का अनुगरह और दया हमारे पापों से कहीं बढ़कर है। इशो संभव बनाते हैं क कि न्याय और शमा साथ साथ जाएं। जब पाप बढ़ा अनुगरह उससे भी अधिक बढ़ा। मैसेज अनुवात कहता है लेकिन पाप उस उग्रख शमा के सामने खड़ा नहीं रह सकता और ना रुख सकता है। जिसे हम अनुगरह कहते हैं। मैं सोचती हूँ कि इसी वज़ा से हम आवसर बंदिग्रह में जाता है और विपत्ति के दिन भाई बन जाता है। नीतिवचन 17 का सत्रा। कर दो कहते हैं।